Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones. Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विजय विद्रोही। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले छः सात मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। तीन खबरों पर बात करेंगे। पहली खबर, आखिर Bhilwara से BJP को क्या दिक्कत आ रही है? 25 में से 24 सीटों की घोषणा हो चुकी है। Bhilwara की सीट आखिर क्यों अटकी हुई है, ये एक अपने आप में बड़ा सवाल है। दूसरा सवाल है कि Bhilwara से बगल की सीट Rajsamand में ऐसा क्या हुआ, सुदर्शन Rawat अचानक भामाशाह बन गए। लोग तो टिकट के चक्कर में करोड़ दो रुपया दो करोड़ खर्च कर देते हैं और इन भाई साहब को टिकट मिला और कह रहे हैं नैतिकता के आधार पर चुनाव लड़ना नहीं चाहते। इसलिए लड़ना नहीं चाहते क्योंकि यहाँ की विधानसभा, भीम विधानसभा सीट में यहाँ के लोगों ने उनको हरा दिया था। तो आखिर इस दानवीरता का अचानक भामाशाह क्यों बन गए हैं ये? और भामाशाह भी उसी इलाके के हुआ करते थे महाराणा प्रताप के साथ। ये कहानी भी आपको सुनाऊंगा। तीसरी बात, BJP की लिस्ट में कुछ चौंकाने वाली चीज़ें हैं जिस पर कम ध्यान गया है, उसकी कुछ बात कर लेंगे। और चलते चलते congress और बाप का मिलन होगा कि नहीं होगा, इस पर चर्चा कर लेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Bhilwara सीट की। Bhilwara से सुभाष बहेड़िया लगातार दो बार लोकसभा चुनाव जीत चुके हैं। उससे पहले भी 96 या 98 में एक बार चुनाव जीते थे। तो congress की तरफ से कोई रेस में इतना बड़ा नेता है नहीं। कुल मिलाकर आरपीएस अधिकारी रहे डॉक्टर दामोदर गुजर को टिकट दिया गया है, जो वहाँ के भी नहीं है, Bhilwara के भी नहीं है। वो सवाई माधोपुर टोंक से विधानसभा का चुनाव लड़ना चाहते थे। उनको लेकर स्थानीय कार्यकर्ताओं में थोड़ा गुस्सा भी है और congress का बड़ा नेता क्यों वहाँ से चुनाव लड़ना नहीं चाहता था। इसी तरह जैसे सुदर्शन Rawat Rajsamand से टिकट थमा दिया गया तो चुनाव लड़ना नहीं चाहते। लेकिन सुभाष बहेड़िया से आखिर क्या दिक्कत है BJP को? BJP क्यों उनके नाम का अनाउंसमेंट करने क्यों नहीं कर देती? BJP तो करना चाहती है, लेकिन संघ नहीं चाहता। ऐसा सूत्र कह रहे हैं कि आरएसएस नहीं चाहता सुभाष बहेड़िया का नाम फिर चलाया जाए, उनको लोकसभा का टिकट दिया जाए। संघ किसे चाहता है? एक दो नाम सामने आ रहे हैं जिनके नाम भेजे गए हैं, जिसमें रवु, रवि जाजू का नाम भी है, जो कि काफ़ी प्रतिभाशाली माने जा रहे हैं। दरअसल कहानी ये है कि Bhilwara विधानसभा चुनाव में भी BJP वर्सेस संघ हो गया था। वो हो गया था Bhilwara की प्रॉपर सीट को लेकर। BJP ने एक सोलंकी को टिकट दिया, लेकिन अशोक कोठारी को निर्दलीय चुनाव मैदान में उतार दिया गया। किसने उतारा, इसके पीछे कुछ लोग कहते हैं कि संघ की कहानी थी और संघ सोलंकी को टिकट के चक्कर में नहीं था, ऐसा कुछ लोग आरोप लगाते रहे या पर्दे के पीछे जो राजनीतिक गलियारों में इस तरह की चर्चा होती रही है। और अंत में संघ की जीत हुई और अशोक कोठारी जो निर्दलीय थे वो चुनाव जीत कर आए।
अब संघ यही दोहराना चाहता है लोकसभा सीट को लेकर। उधर BJP भी अड़ गई है कि संघ की बात नहीं माननी, कुछ हो जाए संघ की बात नहीं माननी, संघ को झुका कर रखना है। और उनके पास ठोस आधार भी है सुभाष बहेड़िया को लेकर, अच्छे कैंडिडेट हैं, वैश्य समाज से भी आते हैं। पूरे राजस्थान में कांग्रेस ने तो वैश्य समाज के किसी भी नेता को टिकट नहीं दिया है। BJP ने एक ओम बिरला स्पीकर कोटा से टिकट दिया है और दूसरा टिकट Bhilwara से है, तो उनकी बात मान मानी जानी चाहिए। अब इसको लेकर ये संघ बनाम BJP का झगड़ा प्रधानमंत्री मोदी बनाम मोहन भागवत के बीच बातचीत से सुलझेगा या कैसे सुलझेगा, ये देखना दिलचस्प होगा। उधर महाराणा प्रताप के करीबी हुआ करते थे भामाशाह, खजाना मंत्री, सेठ, बड़े नगर सेठ, पूरी दौलत लौटा दी उन्होंने, पूरी दौलत लुटा दी महाराणा प्रताप के लिए, हथियार खरीदने में, सैनिकों की तनख्वाह देने में, लवाजमे का प्रबंध करने में, खाने पीने, फौजों का प्रबंध करने में, सब कुछ लौटा दिया, लुटा दिया उन्होंने, ताकि महाराणा प्रताप अकबर के खिलाफ जीत हासिल कर सकें। आज़ादी की बात। सुदर्शन Rawat कांग्रेस के कैंडिडेट, वो भी भामाशाह बन रहे हैं। भामाशाह ऐसे बन रहे हैं कि टिकट हाथ में आया, विदेश गए हुए थे, वहीं सूचना मिली, शायद आने पर सूचना मिली, कह रहे हैं मैं तो टिकट के दावेदारों में नहीं था, मैं तो साफ कर चुका था कि मेरा नाम नहीं चलाया जाए, फिर भी मुझे जबरन टिकट थमा दिया गया, तो मैं चुनाव लड़ना नहीं चाहता, उन्होंने टिकट लौटा दिया है। इनके पिता लक्ष्मण Rawat बड़े नेता हुआ करते थे कांग्रेस के, और उनकी सीपी जोशी जो पिछली बार स्पीकर थे और Rajsamand Bhilwara साइड के आदिवासी, ये पूरा मेवाड़ बेल्ट के बड़े नेताओं में गिनती होती है, उनसे पटती नहीं थी। तो अब जो बेटे हैं सुदर्शन Rawat, कहीं ना कहीं सीपी जोशी की तरफ इशारा तो नहीं कर रहे कि एक बड़े नेता ने जानबूझकर उनका फंसा दिया, उनका नाम चला दिया उनको तंग करने के लिए, तो क्या इशारा सीपी जोशी की तरफ है, ये जानना दिलचस्प रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ एक दूसरी खबर इसके साथ जुड़ी हुई है कि आखिर बहुत से दूसरे नेता भी हैं, कुछ बड़े नेता तो हैं वो चुनाव इसलिए लड़ना नहीं चाहते क्योंकि उनको हार का डर सता रहा है। हालांकि जो लिस्ट आई है, लिस्ट बता रही है कि कांग्रेस के लिए खाता तो खुल ही जाएगा कांग्रेस का, हो सकता है चार पांच सीटें हासिल कर ले, कुछ इस तरह की बातें भी कही जा रही हैं। हालांकि उसमें भी वक्त है, ये कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी। और दूसरी बात इसमें ये कहा जा रहा है कि प्रताप सिंह खाचरियावास को ज़बरदस्ती फंसा दिया गया, उनको तो टिकट भी नहीं मिल रहा था, सुनील शर्मा को टिकट मिला था, उनका संबंध एक राइट विंग ऑर्गेनाइजेशन से स्थापित हुआ तो उनका टिकट कट गया, प्रताप सिंह को जबरन थमा दिया, लिहाज के मारे प्रताप सिंह ठुकरा नहीं सके। कुछ लोग कह रहे हैं सुदर्शन Rawat इसलिए भी नहीं लड़ना चाहते कि उनको मालूम है कि जो BJP ने Rajsamand से राजघराने को के की महिला महिमा सिंह को टिकट दिया है, महिमा विश्वेश्वर सिंह को टिकट दिया है विश्व, उसके मुकाबले उनकी दाल गलने वाली नहीं है, तो क्यों पैसा खर्च किया जाए। अभी विधानसभा चुनाव में भी करोड़ों रुपया खर्च होगा, अब लोकसभा चुनाव में भी करोड़ों रुपया, तो इतना शायद कांग्रेस के नेता अफोर्ड नहीं कर सकते जिनके सीज हो गए हैं इनकम टैक्स में। भाई देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण कह रही है मुझे BJP ने कहा चुनाव लड़ो, मैंने मना कर दिया क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है चुनाव लड़ने के लिए। जब देश की खजाना मंत्री के पास पैसे नहीं है, देश दुनिया की सबसे अमीर पार्टी की इतनी कद्दावर नेता के पास पैसे नहीं है चुनाव लड़ने के लिए, तो बेचारे सुदर्शन Rawat चीज ही क्या है। हो सकता है वो ठीक ही कह रहे हो कि उनको फंसा दिया गया और नैतिकता के आधार पर वो चुनाव नहीं लड़ना चाहते, लेकिन अंदर खाने की बात है कि पैसा कोई खर्च करना नहीं चाहता। अगर बात चली अभी महिमा सिंह की, तो पहली बार BJP में हुआ है। BJP परिवारवाद का विरोध करती रही है, लेकिन लंबे अरसे बाद पहली बार हम ये देखने में आ रहा है कि पति उसी लोकसभा सीट की एक विधानसभा सीट से तीन महीने पहले जीता है और पत्नी को उसी विधानसभा सीट जिस लोकसभा सीट में आती है उस लोकसभा सीट का उम्मीदवार बना दिया गया है। इनके पति विश्वराज सिंह जो Rajsamand की नाथद्वारा लोक विधानसभा सीट है वहां पर सीपी जोशी को हराकर चुनाव जीते थे। मेवाड़ राजघराने से हैं। राजघराने का मतलब होता है कि राजपूत तो आपको वोट दे ही देगा, क्योंकि आदिवासी भील महाराणा प्रताप की लड़ाई में उनके साथ जुड़े हुए थे, तो ये भील भी मीणा भी है, भील मीणा, ये भी BJP के पक्ष में या अब राजा महाराजा को अगर वोट टिकट दिया जाए तो उसके साथ चले जाते हैं। तो इसका फ़ायदा उठाने की कोशिश क्या BJP ने की है, और ये कैसी चॉइस होनी चाहिए जो पार्टी परिवारवाद का, डायनेस्टिक पॉलिटिक्स का विरोध करती रही है, ये भी अपने आप में सवाल उठता है। कुछ लोग कह रहे हैं देवेंद्र झाझरिया को सीधा राहुल कस्वां को हटाकर टिकट दी मिला, तो ये सीधा मोदी जी के कहने पर, मोदी जी के इशारे पर मिला। उनको लगा कि स्पोर्ट्समैन को टिकट दे दिया जाए, वो पैरा ओलंपिक में जेवलिन, जेवलिन में भाला फेंक के अंदर गोल्ड मेडलिस्ट हैं, तो इससे व्यापक प्रभाव पड़ता है अर्बन वोटर पर, युवा वोटर पर, स्पोर्ट्समैन पर प्रभाव पड़ता है। राज्यवर्धन राठौड़ का दिमाग भी, का नाम भी शायद दिमाग पर चल रहा होगा, जो जयपुर ग्रामीण से इनको 2014 में टिकट दिया गया था, चुनाव जीते, और ये डबल ट्रैप जो शूटिंग होती है उसमें ओलंपिक्स में रजत पत्र, शायद रजत पत्र पद उनको हासिल हुआ था। तो वहाँ से फिर वो विधानसभा चुनाव भी जीते, केंद्र में भी मंत्री बने, अब विधानसभा में भी मंत्री हैं। तो देवेंद्र झाझरिया के आगे बड़ा आदर्श, एक बड़ा भविष्य दिखाई देता है कुल मिलाकर। चलिए आज के लिए इतना ही, कल बात करेंगे। कांग्रेस बाप का जिक्र छूट गया, लंबा हो रहा वीडियो तो छोड़ देते हैं आज के लिए, कल बात करेंगे इस पर। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।